Good morning to all. चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं, है ना। तो पिछले क्लास में हम लोग Coding Decoding देख रहे थे। Coding Decoding का टाइप वन हम लोग कंप्लीट किए थे, ठीक है। उसमें कितने तरह का क्वेश्चन होता है ये सब हम आपको बताए थे। Coding का क्या-क्या पैटर्न होता है टाइप वन में, है ना। टाइप वन में हम लोग क्या देखे थे, Coding ऑफ लेटर, है ना, लेटर का Coding देखे थे उसमें, ठीक है। आज अभी हम लोग करेंगे, आज अभी हम लोग करेंगे टाइप टू, और टाइप टू हम लोग करेंगे Coding ऑफ वर्ड्स, है ना। वर्ड का Coding यहाँ पर करेंगे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, ठीक है। और इसमें क्या होता है एग्जाम में कि पाँच के बंच में क्वेश्चन आता है। एग्जाम में देखोगे कि आपका क्वेश्चन ना फाइव के बंच में आता है, ठीक है। और उससे छोटा भी हो सकता है, चार भी, तीन भी हो सकता है, सिंगल क्वेश्चन भी होता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ देखेंगे टाइप टू का जो क्वेश्चन है Coding ऑफ वर्ड, उसको कैसे बनाएंगे, ठीक है। और क्वेश्चन कैसा होता है ये देखेंगे सबसे पहले। तो हम लोग हैं अभी, हम लोग हैं अभी Coding Decoding में, ठीक है ना। और यहाँ पर हम आपको बताएं कि Coding Decoding के टाइप टू में हैं हम लोग, ठीक है। टाइप टू Coding ऑफ वर्ड्स, है ना, टाइप टू है। यहाँ पर क्या है, Coding ऑफ वर्ड्स, ठीक है ना, वर्ड के Coding में है हम लोग, ठीक है। करना क्या है, क्वेश्चन किस तरह का होता है यहाँ पर देखिए, ये Direction का पार्ट होता है, है ना। थोड़ा सा हम इस तरफ कर रहे हैं, ठीक है। ये Direction होता है और यहाँ पर इस तरह का क्वेश्चन आपके पास होगा, है ना। मतलब ये लिखा होगा in a certain code language, in a certain code language, in a certain code language he is handsome, he is handsome is written as, ये is written as के लिए मैंने इक्वल टू का साइन दिया है, ठीक है ना। He is handsome is written as one two three. तो आप यहाँ पर देख लो कि तीन वर्ड है और तीन कोड है।
ये वर्ड्स का कोडिंग हो गया, तीन वर्ड है और तीन कोड है। लेकिन एक बात ये है कि कौन से वर्ड का कौन सा कोड है ये पता नहीं है, ठीक है। कैसे पता चलेगा? तो इसमें और भी डायरेक्शंस में और भी इंफॉर्मेशन आपको दिया हुआ रहेगा। He is handsome one two three code है, ठीक है। She is beautiful, she is, है ना, शी इज ब्यूटीफुल, और कोड है यहाँ पर, कोड है, कोड है थ्री फोर और फाइव, ठीक है। यहाँ है handsome and, handsome and beautiful, beautiful, ठीक है। कोड है, ध्यान दीजिएगा, कोड है सिक्स और सिक्स फोर और वन, ठीक है, सिक्स फोर वन। देखिए ध्यान से एक बार फिर से देखिए चीजों को। ही इज हैंडसम का कोड है one two three, she is beautiful का कोड है three four five, handsome and beautiful का कोड है सिक्स फोर वन, ठीक है ना। अब देख लो यहाँ पर जो है हमारे पास थ्री जो है कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, मतलब यहाँ थ्री सेंटेंस है, और इसमें क्या है कि प्रत्येक में तीन वर्ड और तीन कोड, तीन वर्ड और तीन कोड, तीन वर्ड और तीन कोड, लेकिन किस वर्ड का कौन सा कोड है ये पता नहीं है। तो ये पता कैसे चलेगा? तो ये पता चलेगा कॉमन अनकॉमन से, है ना, कि कहाँ कहाँ पर कौन सा वर्ड कॉमन है और उसके लिए क्या कोड कॉमन है, ऐसे पता चलेगा, ठीक है। ये पैटर्न को बोलते हैं type two codings of word based on common uncommon, है ना। ये कॉमन अनकॉमन पैटर्न पर आधारित होता है, ठीक है। अब कैसे बनाया जाए, है ना, तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना। तो हमारे पास क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, what is the code, what is the code, what is the code of, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन है what is the code of is, is का कोड क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टू है एंड का कोड क्या होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, क्वेश्चन नंबर थ्री है हैंडसम का कोड क्या होगा, ठीक है, हैंडसम का कोड क्या होगा, ठीक है। और यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फोर, आपसे पूछा जा रहा है कि ही एंड सी का कोड क्या होगा, ठीक है। और यहाँ हम ऑप्शन भी देंगे आपको, एक चीज़ हमको समझाना है यहाँ पर, इसलिए ऑप्शन का ज़रूरत है, तो हम ऑप्शन भी देंगे, ठीक है ना, ऑप्शन भी हम आपको देंगे। चलो चार ऑप्शन ही रखते हैं, ठीक है। बैंक का एग्जाम होगा तो फाइव ऑप्शन होगा, ठीक है, उससे कोई इशू नहीं है। और यहाँ पर हम देते हैं ब्यूटीफुल गर्ल का कोड क्या होगा, ब्यूटीफुल गर्ल का कोड क्या होगा, ये हमारे पास क्वेश्चन। हम यहाँ ऑप्शन का फ्रेमिंग भी करेंगे, ऑप्शन भी देंगे आपको, ठीक है। बात को ध्यान से समझिए। अब क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, है ना, क्वेश्चन बनाने का ये तरीका होगा कि कॉमन अनकॉमन से हम लोग बनाएंगे। आप ध्यान से देखिए तो फर्स्ट और सेकंड वाले सेंटेंस में इज कॉमन है, फर्स्ट और सेकंड वाले सेंटेंस में इज कॉमन है, तो डेफिनेटली फर्स्ट और सेकंड वाला जो इसका कोड का ग्रुप है उसमें एक कोड भी कॉमन होगा। ध्यान से देखिए तो फर्स्ट और सेकंड सेंटेंस में इज कॉमन है तो एक कोड भी कॉमन होगा। और ध्यान से देखिएगा कि कौन सा कोड कॉमन है भाई, ये हम लोग देखते हैं कौन सा कोड कॉमन है, तो दोनों में थ्री कॉमन है। देखिए वन इसमें है, इसमें नहीं, टू इसमें है, इसमें नहीं, लेकिन थ्री दोनों में ही है, है ना। तो डेफिनेटली दोनों सेंटेंस में अगर एक वर्ड कॉमन है तो दोनों में एक कोड भी कॉमन होगा और वही कोड होगा, ये जो कॉमन वर्ड है इज, मतलब इज का कोड क्या होगा, थ्री होगा। हम आपको यहाँ पर एक सलाह देते हैं, जब हमको यहाँ पर फाइव क्वेश्चन सॉल्व करना है तो बेस्ट क्या होगा कि सारे सारे जितने भी वर्ड्स हैं सारे को एक बार डिकोड कर ले, ठीक है। तो अभी हम लोग इज को डिकोड किए हैं और अब ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिएगा जैसे अब हम डिकोड करने वाले हैं यहाँ पर कॉमन हम लोग ढूंढते हैं। जैसे कॉमन अगर हम लोग ढूंढ ले तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर है हैंडसम, है ना, यहाँ पर है हैंडसम। तो देखो अलग अलग डिजाइन से हम इसको ऐसे कवर कर रहे हैं ताकि जब हम इसका यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करें तो फिर से हमको ढूंढना ना पड़े। जैसे ईज के कोड को, ईज को सर्कल में किए हैं तो उसके कोड को भी सर्कल में रखे हैं ताकि जब हमको ईज का कोड ढूंढना हो तो फिर से मेहनत ना करना पड़े। अभी हम हैंडसम का कोड को ढूंढ रहे हैं। हैंडसम कहाँ कहाँ पर है तो ध्यान दीजिएगा, हैंडसम है आपका फर्स्ट वाले और थर्ड वाले सेंटेंस में। फर्स्ट और थर्ड में जो कॉमन होगा कोड वो हैंडसम का होगा, क्योंकि यहाँ पर हैंडसम के अलावा और कोई भी कोड कॉमन नहीं है, ठीक है ना, कोई भी वर्ड कॉमन नहीं है। तो फर्स्ट और थर्ड वाले सेंटेंस में देखिए हैंडसम कॉमन है तो डेफिनेटली एक कोड भी कॉमन होगा, है ना, एक कोड भी कॉमन होगा। और अब हम जल्दी से देखते हैं कि क्या कोड कॉमन है भाई। तो यहाँ पर देखते हैं कि फर्स्ट और थर्ड वाले में क्या कॉमन है, तो वन कॉमन है, ठीक है। यहाँ पे टू है, यहाँ नहीं है, यहाँ वन है, यहाँ वन है, तो वन किसका कोड हो गया, हैंडसम का कोड हो गया। चलिए तो अभी दो कोड हम लोग निकाल लिए। अब हम यहाँ पर देखते हैं।
यहाँ पर हम लोग देखते हैं, आ, आ जाते हैं आ, ये वाले में, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर आ जाते हैं आपका सेकंड वाले सेंटेंस और थर्ड वाले सेंटेंस में। तो सेकंड और थर्ड वाले सेंटेंस में आप देखोगे तो एक वर्ड कॉमन है, वो वर्ड है ब्यूटीफुल, है ना। तो ब्यूटीफुल यहाँ कॉमन है सेकंड में, है ना। हम थोड़ा सा अलग कलर का भी यूज कर रहे हैं यहाँ पर। ब्यूटीफुल वर्ड है यहाँ पर सेकंड में भी और थर्ड में भी। तो हम आपको फिर एक बार बता दें कि सेकंड और थर्ड में डेफिनेटली एक कोड भी कॉमन होगा, और वो कोड किसका होगा, तो वो कोड आपका ब्यूटीफुल का होगा। देखिए सिक्स यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं, फोर इसमें भी है, ठीक है ना, और फोर इसमें भी है। तो ये फोर कोड किसका हो गया, ये फोर कोड हो गया आपका ब्यूटीफुल का। अब अब देखते हैं कि अब जैसे ही कहीं नहीं है, सी कहीं नहीं है, एंड कहीं नहीं है, लेकिन ये बहुत ही सिंपल कॉमन सेंस है कि तीन वर्ड था, दो वर्ड का कोड हम लोग आइडेंटिफाई कर लिए, तो तीसरा कोड जो होगा, जो तीसरा वर्ड बच रहा उसी का ये कोड होगा। मतलब डेफिनेटली यहाँ पर ही का कोड क्या होगा, है ना, तो ही का कोड यहाँ पर क्या होगा, तो ही का कोड होगा टू, है ना। थोड़ा सा अलग अलग डिजाइन से उसको हम लोग ये कर रहे हैं ताकि जब यहाँ पे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करें तो फिर उसके कोड को अलग से ढूंढने का जरूरत ना पड़े। यहाँ पर सी का कोड क्या होगा, है ना, यहाँ पर सी का कोड क्या होगा, तो आप देखिए कि सी का कोड जो है यहाँ पर आ, सी का कोड जो है यहाँ पर सेकंड वाले सेंटेंस में एक वर्ड बचा हुआ है और एक कोड बचा हुआ, और वो कोड क्या है, फाइव। यहाँ पर एंड का कोड क्या होगा, है ना, अगर हम देख ले कि थर्ड वाले सेंटेंस में एंड बचा हुआ है तो यहाँ पे देखिए सिक्स बचा हुआ है, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो है एंड का कोड क्या होना है, तो एंड का कोड होना है सिक्स। चलिए सब सारा कोड हम लोग आइडेंटिफाई कर लिए, ठीक है ना। अब हम लोगों को क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन है कि what is the code of is, is का कोड क्या होगा, है ना। यहाँ पर आपको बताना है कि ईज का कोड क्या होगा। तो ध्यान से देखिए ईज का कोड क्या है, तो सर्कल में रखे ईज को, ईज सर्कल में उधर कौन सा कोड है, तो थ्री है, तो ईज का कोड क्या हो गया, थ्री हो गया, ठीक है ना। अब हमको ये बताना है सेकंड में कि एंड का कोड क्या होगा। एंड का कोड क्या होगा, तो एंड का कोड होगा सिक्स, ठीक है। हैंडसम का कोड क्या होगा, हैंडसम का कोड क्या होगा, तो हैंडसम यहाँ ट्रायंगल में है, ट्रायंगल में क्या है, वन, ठीक है। ये चीज आ गया, मतलब आपका तीन क्वेश्चन बन गया। अब ही एंड सी का कोड क्या होगा, यहाँ पर हम एक ऑप्शन का फ्रेमिंग किया, ऑप्शन यहाँ हम आपको देने वाले हैं क्योंकि एक छोटा सा बात आपको यहाँ पर समझाना है। ध्यान दीजिएगा कि ही एंड सी का कोड क्या होगा। देखो ही का कोड तो मेरे को पता है कि ही का कोड है टू, है ना, एंड का कोड भी पता है कि एंड का कोड है सिक्स, सी का कोड भी मेरे को पता है कि सी का कोड है फाइव, है ना। लेकिन यहाँ पर ये बात आपको समझाना है कि ये कोई जरूरी नहीं है कि टू सिक्स फाइव किसी ऑप्शन में हो। जैसे देखिए यहाँ पर है टू सिक्स वन, अरे ये तो नहीं होगा, है ना। यहाँ पर है आपका टू टू थ्री और फाइव ये भी नहीं होगा, क्योंकि क्योंकि ही एंड सी का कोड टू सिक्स फाइव होना चाहिए, लेकिन टू सिक्स फाइव अब देख रहे हैं कि किसमें है, तो यहाँ पर अगर हम लोग देख ले तो यहाँ पर है आपका, यहाँ पर है थ्री सिक्स फाइव, है ना, और यहाँ पर लिखा हुआ है सिक्स फाइव और टू लिखा हुआ है, है ना। तो यहाँ पर देखिए टू सिक्सटी फाइव किसी भी ऑप्शन में लिखा हुआ नहीं है। ध्यान से अगर आप देखोगे तो टू सिक्स फाइव जो ही एंड सी का कोड है, ये टू सिक्सटी फाइव किसी भी ऑप्शन में लिखा हुआ नहीं है। मतलब यहाँ पर ये आपको समझना है कि ये कोई जरूरी नहीं है कि ये इसी ऑर्डर में लिखा हुआ हो। हम लोग जब भी अगर इस तरह का क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे और हमको पता है कि तीन कोड है, तो तीन कोड किसी भी ऑर्डर में हो सकता है, है ना। जैसे टू सिक्स फाइव होना चाहिए, है ना, जब कहां पर है टू सिक्स फाइव, तो देखिए ऑप्शन नंबर फोर में टू सिक्स फाइव मौजूद है, बट यहाँ पे लिखा हुआ कैसे है सिक्स फाइव टू, मतलब ये तीनों होना चाहिए, ये तीनों नंबर होने चाहिए। अब इसका ऑर्डर का कोई रोल नहीं होता है, बस ये आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन में अगर हम आए, ये वाले क्वेश्चन में अगर हम आते हैं तो ये वाले क्वेश्चन में एक बात क्या है, ये वाले क्वेश्चन में एक बात ये है कि एक नया वर्ड आ गया गर्ल, ठीक है, तो यहां भी आपको ऑप्शन का जरूरत पड़ेगा क्योंकि गर्ल कहीं पर है ही नहीं, है ना, और एक नया वर्ड आ गया गर्ल। ब्यूटीफुल का कोड हमको पता है कि ब्यूटीफुल का कोड क्या है, ब्यूटीफुल का कोड क्या है, तो ब्यूटीफुल का कोड है फोर, है ना, ब्यूटीफुल का कोड है फोर, ठीक है। और गर्ल का कोड हमको पता नहीं है, ठीक है, गर्ल का कोड हमको पता नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा एक मिनट, तो थोड़ा गड़बड़ हो गया है, इसको ठीक कर ले पहले। हाँ, यहाँ पर आ, क्या लिखा हुआ था, यहाँ पर लिखा हुआ है ब्यूटीफुल, ठीक है, हाँ ठीक है। तो ब्यूटीफुल का कोड हम लोगों को पता है, ब्यूटीफुल का कोड क्या है, तो ब्यूटीफुल का कोड है, यहां से हम लोग देख लेते हैं ब्यूटीफुल का कोड क्या है, तो ब्यूटीफुल का कोड है फोर, ठीक है। देखो यहाँ पे ब्यूटीफुल को बॉक्स में रखे थे और बॉक्स में रखा हुआ क्या है, फोर है, ठीक है। गर्ल का कोड क्या होगा, तो कोई भी एक नया कोड हो सकता है। ऐसे इसमें अगर ऑप्शन में अगर दे दे कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो can not be determined is the right answer, but sometimes can not be determined is not given in the option, है ना। तो अगर कैन नॉट बी डिटरमाइंड दिया हुआ नहीं है तो यहाँ पे गर्ल का कोड क्या होगा ना, कोई भी एक नया कोड हो सकता है जो यहाँ पर यूज नहीं हुआ है। मतलब टोटली डिपेंड्स ऑन ऑप्शन, किस ऑप्शन कैसा दिया हुआ, कैन नॉट बी डिटरमाइंड है कि नहीं है, और अगर नहीं है तो कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं, जैसे यहाँ पर हम दे रहे हैं फोर वन, पहला ऑप्शन है फोर वन, दूसरा ऑप्शन है फोर टू, तीसरा ऑप्शन है फोर थ्री, और चौथा, अच्छा रुको एक मिनट, एक मिनट, हाँ एक मिनट, यहाँ पर हम क्या कर दिए कि ये जो ऑप्शन है हमारा option number three, option number three है यहाँ पर।
सेवन और सेवन और एट, और ये ऑप्शन हमारा फिर है सेवन और फोर, ठीक है ना, सेवन और फोर। तो आप ध्यान से देखिए कि ये चार ही ऑप्शन है, ऑप्शन फाइव भी हो सकता है। अब हम आपको बताया कि अगर बैंकिंग का एग्जाम है तो वहां पर फाइव ऑप्शन होगा, ठीक है ना। तो यहाँ अगर हम लोग देख ले तो वन तो किसी और का कोड है, टू भी किसी और का कोड है, तो एलिमिनेशन से बनेगा, वन तो हो नहीं सकता, फोर तो चलो ब्यूटीफुल का ठीक है, लेकिन गर्ल का कोड वन नहीं हो सकता, टू भी नहीं हो सकता, थ्री भी नहीं हो सकता, तो ये हमारा क्या है, टू भी कट गया। सेवन एट, मैंने क्या बोला था कि एक नया आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पे दोनों ही नया आ गया, सेवन भी नया है और एट भी नया है, मतलब एक कोड जो फोर है वो डेफिनेटली होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर नहीं है, तो ये आपका रॉन्ग हो गया। अगर हम फोर्थ वाले को देख ले यहाँ पर, तो फोर्थ वाले को देखेंगे तो फोर तो एक है ही और एक नया कोड भी आ गया, इसलिए ये हमारा आंसर हो गया यहाँ पर। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो इसमें ऐसा भी होता है कि कभी-कभी कोई वर्ड जिसका कोड पता ही नहीं चलता है, जैसे उसमें कॉमन अनकॉमन मिलेगा ही नहीं, तो वैसा भी एक एग्जांपल हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ध्यान दीजिएगा। चलिए जैसे हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं आपका, अभी हम लोग वन टू फाइव देखें और नेक्स्ट अभी हम लोग देख लेते हैं Direction, ठीक है। Direction अब हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, और यहाँ पर क्या है, in a certain code language, ये तो आपका लिखा हुआ रहेगा। चलिए हम यहाँ आप क्वेश्चन से ही डायरेक्ट शुरू कर रहे हैं। They play, they play cricket every day, every day, they play cricket every day, है ना। तो देखो यहाँ पर कितना वर्ड है, फोर वर्ड है, they play cricket every day, और इसका कोड लिखा हुआ है, कोड है P A T A M A R A, ये चार वर्ड है और चार कोड है, ठीक है। कोड हमेशा ऐसा नहीं कि वन टू थ्री फोर ही लिखा हुआ रहेगा, कैसा भी कोड हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर चार वर्ड है, they play cricket every day, और चार कोड है, ठीक है ना। और फिर है we play, we play hockey, we play hockey, और इसका कोड क्या है, वी प्ले हॉकी, और कोड है, कोड है N A N A Y A और पी ए। देखिए यहाँ पर तीन वर्ड है और वहां पर तीन कोड है, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्ड है और तीन कोड है, ठीक है। और नेक्स्ट है cricket and, cricket and hockey.
ये मान लो हम छोटा ही सा क्वेश्चन ले रहे हैं, लेकिन जो बात हमको समझाना है यहाँ हम आपको समझा देंगे। क्रिकेट एंड हॉकी, ठीक है ना। तो क्रिकेट एंड हॉकी के लिए यहाँ पर कोड है आपका जेड ए, है ना, जेड ए वाई ए और जेड ए वाई ए और आर ए, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हम लोग फाइव क्वेश्चन तो किए थे, यहाँ पर हम क्वेश्चन इस तरह से लिख रहे हैं कि what is the code of, what is the code of. देखो यहाँ पे लैंग्वेज का कोई ज़्यादा इशू नहीं है, सिर्फ बात को ध्यान से समझना है। What is the code of, यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर सिक्स, अभी हम आपको वन टू फाइव क्वेश्चन करवाएं, और यहाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स है what is the code of. जैसे यहाँ पर सपोज कर लो कि कोड आपसे पूछ देता है फर्स्ट में कि एंड का कोड क्या, देखो एंड का कोड क्या होगा। देखो एक चीज समझने का है, ऐसा नहीं है कि आ, कि हम पूरे क्वेश्चन को डिकोड करें। कभी कभी ऐसा होगा कि एग्जाम में सिंगल क्वेश्चन ही आएगा, तो अगर सिंगल क्वेश्चन आता है तो कोई जरूरी नहीं है कि हम पूरे को डिकोड करें, सारा का कोड फाइंड करें, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। देखिए अगर आपसे सपोज एंड का कोड पूछ दे, ध्यान दीजिएगा, अगर एंड का कोड आपसे पूछ दे तो डायरेक्ट हम लोग देखेंगे कि एंड का कोड यहाँ पर क्या होगा। एंड का कोड हो जाएगा जेड ए। आप बोलोगे सर एंड का कोड जेड ए कैसे आपने निकाल दिया तुरंत। देखो यहाँ पर एंड एक ऐसा वर्ड है जो कहीं भी नहीं है, तो एक ऐसा कोड जो कहीं पे नहीं है, जैसे देखो वाई ए तो वाई ए तो यहाँ पर है, आर ए तो फर्स्ट वाले में है, मतलब डेफिनेटली कि वाई ए और आर ए जो है वो एंड का कोड नहीं हो सकता है, तो डेफिनेटली एंड का कोड क्या होगा, जेड ए होगा। ये बात हम आपको समझा रहे हैं कि कभी भी सिंगल क्वेश्चन हो, अगर इस तरह का क्वेश्चन में इंटरनल क्वेश्चन अगर एक ही है तो आपको पूरे को डिकोड करके ज्यादा मेहनत करने का जरूरत नहीं है। जैसे क्वेश्चन नंबर वन में मैंने आपको बताया कि एंड का कोड है ना, तो एंड का कोड देखिए ध्यान से कि एंड यहाँ पर क्या है, तो एंड एंड जो है ना पूरे जो सेट ऑफ क्वेश्चंस है उसमें एंड एक ही जगह आया, तो एक ऐसा कोड जो कहीं और नहीं है, एक ही जगह है, तो वो है आपका क्या, वो है जेड ए। तो डेफिनेटली एंड का कोड क्या होगा, जेड ए होगा। तो हम लोग अगर सिंगल क्वेश्चन आएगा तो ऐसे ही बना लेते हैं, लेकिन हाँ अगर पांच के बंच में अगर क्वेश्चन है, चार के बंच में क्वेश्चन है, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो जितने भी वर्ड्स यूज हो रहे हैं सारा वर्ड्स का यहाँ पर यूज हो जाता है। तो वैसे स्थिति में हम लोगों को करना क्या है कि सारे क्वेश्चन को ही डिकोड कर लो, बेस्ट यही होगा कि सारे क्वेश्चन को जल्दी से डिकोड कर लीजिए, ठीक है। अब हम देख लेते हैं, जैसे एंड का कोड हम लोग जेड ए देख लिए, ये कैसे जेड ए हो गया ये आपको फिर से एक बार समझा दे कि देखो ये पूरे जितना भी यहाँ पे वर्ड्स है, प्रत्येक सेंटेंस में जितना भी वर्ड है, तो एंड कहीं भी यूज नहीं हुआ है, तो एक ऐसा कोड जो कहीं नहीं हुआ है। आप बोलोगे सर वाई ए क्यों नहीं कर दिए, तो वाई ए देखो यहाँ थर्ड वाले सेंटेंस में भी है, सेकंड वाले में भी है। अगर वाई ए एंड का कोड होता तो एंड वर्ड होता ना यहाँ पर, एंड वर्ड यहाँ नहीं है। अगर आर ए होता तो देखो आर ए फर्स्ट वाला में भी है, अगर आर ए एंड का कोड होता तो डेफिनेटली एंड वर्ड भी होता है यहाँ।
चलो, तो इस बेसिस पे जो अनकॉमन बोलते हैं, मैंने क्या बोला था, कॉमन अनकॉमन, तो कॉमन वाले तो सिलेक्ट करते हैं, अनकॉमन से भी क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पर एंड का हमारा कोड क्या हो गया, तो एंड का कोड हो गया जेड ए। चलिए एक तो हमारा बन गया। अब है क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन है। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे ये पूछा जा रहा है कि क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कि एवरी डे का कोड क्या होगा। ध्यान दीजिएगा कि एवरी डे का कोड क्या होगा, ठीक है, एवरी डे का कोड क्या, तो चलो एवरी डे का कोड निकालते हैं। तो ऐसा ऐसा आपसे अगर पूरा पांच का बंच दिया है तो एक बार हम लोग करते हैं क्या कि क्वेश्चन को हम फिलहाल पूरा डिकोड कर ले रहे हैं, लेकिन आपको हम एक बात समझा रहे हैं कि कभी भी सिंगल क्वेश्चन हो तो पूरा को डिकोड करने की जरूरत नहीं है। चलिए अब हम आ जाते हैं, ध्यान दीजिएगा एक बार हम डिकोड कर ले क्योंकि और भी सारा क्वेश्चन हम आपको देने वाले हैं, ठीक है ना। तो हम ये पूरे सेट को डिकोड कर रहे हैं, जितना भी वर्ड्स है सबको डिकोड कर रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सबसे पहले हम लोग प्ले को डिकोड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर है, यहाँ पर है प्ले वर्ड, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर है प्ले वर्ड आपका option number sorry sentence one में और सेंटेंस टू में प्ले वर्ड है। जब सेंटेंस वन और सेंटेंस टू में प्ले वर्ड है तो डेफिनेटली एक कोड भी कॉमन होगा और वो कोड जल्दी से ढूंढ लीजिए। तो फर्स्ट में देखिए यहाँ पर आर ए है, यहाँ पे नहीं है, एम ए है, यहाँ पे नहीं है, टी ए है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पर क्या है, पी ए है। एक्चुअली हमको ये दिख गया था लेकिन हम आपको दिखला रहे हैं कि क्या क्या नहीं है, पहले इसको भी देख लो भाई। तो देखो आर ए वहां है, यहाँ नहीं, एम ए वहां है, यहाँ नहीं, टी ए वहां है, यहाँ नहीं, पी ए यहाँ भी है, पी ए यहाँ भी है। तो पी ए डेफिनेटली किसका कोड होगा, तो पी ए आपका प्ले का कोड होगा। चलो ये तो मिल गया। अब हम बात करते हैं यहाँ पर देखिए एक है क्रिकेट, है ना, क्रिकेट वर्ड है फर्स्ट में और क्रिकेट वर्ड है आपका फिर किसमें, थर्ड वाले सेंटेंस में। तो फर्स्ट और थर्ड वाले सेंटेंस में डेफिनेटली एक कोड भी कॉमन होगा और वो जो कोड कॉमन होगा वो निश्चित रूप से किसका होगा, क्रिकेट का कोड होगा। तो ध्यान दीजिए कि फर्स्ट वाले सेंटेंस में आर ए है और थर्ड वाले सेंटेंस में भी आर ए है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं दे, तो दे देखो कहीं नहीं है, एवरीडे देखो कहीं नहीं है, तो दो वर्ड वहां पर बच गया और दो कोड बच गया, उसको हम लोग डिकोड नहीं कर पाएंगे। यही चीज ये वाले क्वेश्चन में नया है। चलो अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं सेकंड वाले सेंटेंस में देखिए हॉकी है, थर्ड वाले सेंटेंस में भी हॉकी है, है ना। तो सेकंड और थर्ड वाले में जो कोड कॉमन होगा वो है बाबू वाई ए, है ना। ऐसे भी पता चल गया था कि यहाँ पे वाई ए कोड होगा क्योंकि एक ही वर्ड बच रहा था, एक ही कोड बच रहा था। जैसे कि यहाँ पर देख लो, यहाँ पे देख लो एक ही वर्ड बच रहा है वी और एक ही कोड बच रहा है एन ए, तो डेफिनेटली we का कोड क्या होगा, एन ए होगा। अब देखो सारा डिकोड हो चुका है, लेकिन एक बात यहाँ जो समझने और सीखने का है कि दे और एवरी डे का कोड यहाँ पर डिकोड नहीं हुआ है। अगर हमसे क्वेश्चन यहाँ पे जैसे क्वेश्चन नंबर सेवन पूछ दिया है कि एवरी डे का कोड क्या होगा, तो एवरी डे का कोड अब हम कैसे फाइंड करेंगे, तो दो कोड हमारे पास बचा हुआ है। ऐसे यहाँ पर आंसर क्या होगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, लेकिन कभी-कभी क्या है ऑप्शन में कैन नॉट बी डिटरमाइंड नहीं होकर के आइदर वाला आंसर होता है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आइदर टी ए और एम ए, है ना। ध्यान दीजिएगा कि एवरी डे का कोड क्या होगा, एवरी डे का कोड होगा आइदर, है ना, आइदर टी ए और एम ए, आइदर टी ए और एम ए, ये ध्यान देना है। मतलब टी ए और एम ए इसका कोड होगा, लेकिन कंफर्म नहीं है कि कौन सा कोड होगा। चलिए अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर, हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर हमसे बोलता है, है ना, इस तरह का आ, कि दे प्ले एवरी डे, ध्यान दीजिएगा। अच्छा एक पहले हम क्वेश्चन आपको यहाँ से कोई दे दे, आ, हम्म, अगर हम लोगों को ये करना है, हम्म, हम्म, थर्ड में अगर हम लोगों को फाइंड करना है हॉकी का कोड, ठीक है, तो हॉकी का कोड अगर फाइंड करना है तो हॉकी का कोड क्या होगा, तो हॉकी का कोड हो गया आपका वाई ए। चलिए यहाँ पे काम खत्म हो गया, ठीक है। यहाँ पर हॉकी का कोड क्या होगा, तो वाई ए होगा। चलो काम खत्म। अब हम बात करते हैं, this is question number, sorry this is question number eight, this is question number eight, right, question number eight है ना, ये एट था। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, है ना, क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में अगर हम लोग देख ले यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर नाइन में देखेंगे तो यहाँ पर हम आपको दे रहे हैं कोड फाइंड करने के लिए, और यहाँ है वी एंड दे, है ना, कोड क्या है, वी एंड दे का कोड फाइंड करना है, ठीक है। तो वी एंड दे का कोड यहाँ क्या होगा, तो वी एंड दे का कोड हम लोग यहाँ देख लेते हैं, ध्यान से देखिए। तो वी का कोड क्या है, वी का कोड है एन ए, ठीक है, वी का कोड है एन ए, एंड का कोड क्या है जेड ए, ठीक है, और दे का कोड क्या है, तो दे का कोड है आपका, सॉरी वी एंड दे, ठीक है ना। तो दे का कोड यहाँ पर हम लोगों को नहीं है पता, ठीक है, दे का कोड क्या है यहाँ पर नहीं है पता। तो ऐसे स्थिति में अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर ऑप्शन का रोल हो जाएगा, ठीक है ना। दे का कोड हम लोगों को कंफर्म नहीं है, मतलब ये कि वी का कोड एन ए पता है, एंड का कोड जेड ए पता है, और दे का कोड हम लोगों को पता नहीं है। तो दे का कोड अब यहाँ पर हम लोग भी जान रहे हैं कि दे का कोड क्या होगा, या तो टी ए होगा या तो एम ए होगा। ध्यान दीजिएगा T A oblique M A ये होगा, मतलब यहाँ पर ऑप्शन का रोल होगा थोड़ा सा कि अगर ऑप्शन में यहाँ पे सीख लीजिए बात को, अगर ऑप्शन में अगर ऑप्शन में कैनॉट बी डिटरमाइंड दिया हुआ है तो ऑप्शन हमारा कंफर्म कैनॉट बी डिटरमाइंड होगा। लेकिन अगर ऑप्शन में कैनॉट बी डिटरमाइंड नहीं है तो तब की बात बता रहे हैं कि अगर ऑप्शन में कैनॉट बी डिटरमाइंड नहीं है तब कैसे इसका आंसर देंगे। डेफिनेटली दे का कोड नहीं है तो आंसर कैनॉट बी डिटरमाइंड होना चाहिए, लेकिन क्वेश्चन सेटर क्या करता है कि कैनॉट बी डिटरमाइंड ऑप्शन में नहीं देगा। ध्यान दीजिए कैसा ऑप्शन होता है, जैसे यहाँ पर दे दिया एन ए जेड ए और फिर तुम्हारा कोई भी एक कोड दे दिया वाई ए। चलो तो यहाँ पे होना क्या चाहिए था, एन ए जेड ए और इन दोनों में से कोई एक, ठीक है। यहाँ पर क्या दे रहा है सेकंड ऑप्शन में, एन ए टी ए और एम ए दे रहा। होना क्या चाहिए था, ये दोनों में से कोई एक, लेकिन दे दिया दोनों को, तो ये भी आंसर नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर क्या दे रहा है, एन ए है ना, एन ए जेड ए और M A, N A Z A M A, तो definitely N A Z A M A ये कोड होना चाहिए। लेकिन ये कोड लगाने से पहले ऑप्शन नंबर फोर को हम लोग जरूर देखेंगे कि ऑप्शन नंबर फोर क्या है, क्योंकि हो सकता है अगर ऑप्शन नंबर फोर में कैन नॉट बी डिटरमाइंड दे लिख दे तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड को ही हम लोग यहाँ पे मान्यता देते। लेकिन अगर कैन नॉट बी डिटरमाइंड नहीं है तो एक ऑप्शन तो हमको चुनना ही होगा, है ना। तो हम लोग फिर फेवरेबल ऑप्शन देखते हैं, इसलिए अभी हम लोग थर्ड को रोके हुए हैं। हम लोग फोर्थ वाले ऑप्शन में देखते हैं कि क्या लिख रहा है ये। तो ये लिख रहा है एन ए, ठीक है, जेड ए और यहाँ पर लिख रहा है एस ए। तो ये एक नया कोड आ गया, तो ये तो नया तो कभी हो ही नहीं सकता है। तो अब हमारे पास we have only four options and suppose कर लो कि फाइव ऑप्शन है और उसमें भी कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, तो हम लोग उसको भी देख लेंगे कि क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर हमारा डेफिनेटली आंसर क्या होगा, थ्री होगा, क्योंकि वी का कोड एन ए हम लोग कर चुके हैं, देख लीजिए वी का कोड एन ए, एंड का कोड जो है जेड ए कर चुके हैं, लेकिन दे का कोड जो है, दे का कोड यहाँ पे फंस रहा होगा कि टी ए होगा कि एम ए होगा, लेकिन ऑप्शन बता रहा है कि अब हमारा एम ए कोड ही हमको चुनना होगा। तो फाइनली आपका जो है कि नाइन नंबर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे क्या हो गया, option number three N A Z A M A. तो यही होता है टाइप टू, ठीक है। इसी तरह का क्वेश्चन आपको टाइप टू में पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ हम लोग जो एसएससी लेवल का जो तैयारी कर रहे हैं, जेएसएससी लेवल का तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पर कोडिंग से आपका टाइप वन और टाइप टू से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। वैसे अगर हम लोग आगे देख ले तो टाइप थ्री भी है इसमें, टाइप फोर भी है, लेकिन वो बैंकिंग में पूछा जाता है, इसलिए आपको परेशान नहीं होना है। ये दो टाइप को आपको अच्छा से कमांड कर लेना है, इसी दो टाइप से क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है, जो हम आपको टाइप वन में बताएं और टाइप टू आज पढ़ाएं, ठीक है। तो आज अभी हमारे पास थोड़ा सा समय है, तो आज हम लोग अभी नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। तो नया टॉपिक हम लोग आज शुरू करेंगे डिस्टेंस एंड डायरेक्शन, ठीक है। ये हम लोगों का होगा टॉपिक टू, ध्यान दीजिएगा टॉपिक टू होगा, और ये है डिस्टेंस एंड डायरेक्शन।
Distance and direction, distance and direction मतलब हिंदी में क्या बोलेंगे? हिंदी में हम लोग बोलेंगे दूरी एवं दिशा, है ना, दूरी एवं दिशा, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ जाते हैं। सबसे पहले हम आपको यहाँ पर समझाएंगे डिस्टेंस के बारे में, ठीक है ना। सबसे पहले हम आपको यहाँ पर डिस्टेंस के बारे में समझाएंगे, ठीक है। डिस्टेंस मतलब दूरी क्या है, ठीक है। देखिए नॉर्मली आप जब घर से चलकर आते हो अपने इंस्टीट्यूट तक, अपने स्कूल तक, कॉलेज तक, तो आप जितना दूरी तय करते हो वही होता है आपके घर और आपके इंस्टीट्यूट और कॉलेज के बीच की दूरी। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर डिस्टेंस का मतलब क्या होता है, जैसे सपोज कर लीजिए कि आप पॉइंट ए से चलना शुरू किए, सपोज कर लीजिए कि आपने पॉइंट ए से चलना शुरू किया, ये है पॉइंट ए, और यहां से आप आ गए पॉइंट बी तक, ये आ गए पॉइंट बी तक, यहां से आप आए सी तक, ठीक है, सी तक, और यहां से फिर आप आ गए डी तक, ध्यान दीजिएगा ये आ गए डी तक। तो यहां से यहां तक आए, देखो एरो बता रहा कि आपने कैसे गया, एरो बता रहा कि आपने कैसे गया, ठीक है। यहां पर आपने कवर किया, यहां पर आपने कवर किया है 50 मीटर, यहां आप कवर किए हो 60 मीटर, और यहां फिर आप कवर किए 50 मीटर। मतलब ये हम बोल सकते हैं कि एक व्यक्ति को ए से डी तक आने में टोटल 160 मीटर का डिस्टेंस कवर करना पड़ा है। एक व्यक्ति को ए से डी तक आने में टोटल 160 मीटर का डिस्टेंस कवर करना पड़ा है। लेकिन यहाँ पर जो हम लोग डिस्टेंस एंड डायरेक्शन टॉपिक जो पढ़ रहे हैं, यहाँ पे जैसे ही आपसे पूछ दे कि ए और डी के बीच की दूरी क्या होगा, जबकि ए से डी तक जाने में आपको कवर करना पड़ा है 160 मीटर, ठीक है ना। लेकिन जैसे ही पूछ दे कि ए और डी के बीच की दूरी क्या होगा, तो यहाँ पर आंसर 160 ना होकर के 60 मीटर हो जाएगा। मतलब ये पॉइंट को हम लोग ऐसे मिला दें, ये पॉइंट को मिला देंगे, मतलब क्या कि मतलब स्टार्टिंग टू फिनिशिंग पॉइंट। कहने का मतलब ये होता है कि जैसे ही आपसे बोल दे कि आपके घर और आपके इंस्टीट्यूट के बीच की दूरी क्या होगा, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, आपके घर और इंस्टीट्यूट के बीच एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और वो स्ट्रेट लाइन का जो डिस्टेंस आएगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या पूछा कि ए और डी के बीच की दूरी क्या होगा, तो ए और डी के बीच का एक स्ट्रेट लाइन होगा और ये लाइन का मेजरमेंट कैसे मिलेगा, तो इसके सामने एक लाइन है 60 का, है ना। तो ये लाइन जो है, ठीक है ना, क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन हो गया यहाँ पर एक पैरेललोग्राम का, है ना, पैरेललोग्राम का कंस्ट्रक्शन हो गया। पैरेललोग्राम का कंस्ट्रक्शन होने का वजह है, जब कभी हम, भी हम लोग Left और Right turn लेते हैं ना, तो it is always in ninety degree, है ना। जब कभी भी Left और Right turn लेते हैं तो left and right turn always be at 90 degree. यही वजह होता है कि यहाँ से जब आए और आपने Left turn लिया तो 90 Degree हुआ, फिर यहाँ Left turn लिया तो 90 Degree हुआ, तो एक पैरेललोग्राम का कंस्ट्रक्शन हो गया। और पैरेललोग्राम का क्या है यहाँ पे, जो अगर हम लोग बात करेंगे कि पैरेललोग्राम्स में क्या होता है, तो यहाँ पे पैरेललोग्राम्स के जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो पैरेलल एंड इक्वल होते हैं। And this is the reason behind कि ये 60 है तो ये भी क्या हो जाएगा, 60 मीटर हो जाएगा। और आपसे जैसे ही दूरी पूछेगा डिस्टेंस यहाँ पर ए और डी के बीच की दूरी, तो ए और डी के बीच की दूरी 60 मीटर हो जाएगा। जबकि ए से डी तक जाने में आपने कितना कवर किया, तो आपने कवर किया है यहाँ पर 160 मीटर। वैसे ही यहाँ पर ये टॉपिक में जैसे ही आपको बोल दे कि आपके घर और आपके कॉलेज के बीच की दूरी, तो आपके घर और कॉलेज के बीच खींचा हुआ एक स्ट्रेट लाइन होता है, एक स्ट्रेट लाइन होता है। आप कितना कवर किए उससे मतलब नहीं होगा। हाँ, अगर क्वेश्चन पूछने का ढंग ऐसा हो जाए कि आप घर से निकलकर स्कूल तक आने में कुल कितना दूरी तय किए हैं, तो निश्चित रूप से आपको जितना भी दूरी आपने कवर किया है वो आंसर होगा। लेकिन नॉर्मल अगर क्वेश्चन पूछता है कि distance between your home to college, तो डेफिनेटली है ना एक straight line will be drawn from your home to college and the distance of the line will be your answer. ठीक है, चलो ये हम बात करते हैं। देखो कभी ये तो 60 के सामने 60 आ गया और 60 मेरा आंसर हो गया। कभी-कभी क्या होता है ना कि आप ऐसे चलते हो, अभी हम लोग डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, है ना, तो कभी-कभी आप ऐसे चलते हो, जैसे मान लो कि आपने P से चलना शुरू किया, ठीक है, आप Q पर आए, आप Q पर आए और Q से आपने Left turn लिया और R पर आ गए, R पर आ गए, आप यहीं पे रुक गए। अब अगर पूछ दे कि P और R के बीच की दूरी, तो हम फिर वही करेंगे, P और R को मिलाएंगे और कुछ नहीं कर सकते हैं, P और R को ऐसे मिलाएंगे, मिला दिए। तो P और R को जब हम यहाँ पर मिला रहे हैं, तो यहाँ पर P और R को अगर हम लोग मिलाते हैं तो ध्यान दीजिएगा कि इसके सामने जैसे यहाँ पे मिल गया था 60 के अपोजिट में 60, तब तो यहाँ तो वैसा कोई है नहीं, P R के सामने कोई वैसा तो है नहीं जिससे मेजरमेंट हमको पता चल जाए। ये मान लो कि सपोज ये जो लाइन है हमारा, इसका भी डिस्टेंस पता है, इसका भी डिस्टेंस पता है, लेकिन अब पी आर का डिस्टेंस कैसे निकलेगा भाई, है ना। तो यहाँ पर हम आपको बता दें, जैसे मान लो कि P और Q के बीच का जो डिस्टेंस है, ये मान लो यहाँ पर है आपका, ये, ये है मान लो A, है ना, और ये डिस्टेंस है मान लो B, ठीक है। तो ये जो होता है, चूंकि ये 90 Degree होता है और यहाँ पे डिस्टेंस कैसे निकलेगा, तो जो आप राइट एंगल ट्रायंगल पढ़ते हो उसी राइट एंगल ट्रायंगल से निकलेगा, मतलब पाइथागोरस थ्योरम से निकलेगा। तो राइट, ये जो 90 Degree के सामने होता है ये हाइपोटेनियस h कहलाता है, है ना, h कहलाता है, और h का वैल्यू क्या होता है, root under A square plus B square होता है। इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर और बेस, परपेंडिकुलर और बेस का स्क्वायर। कहने का मतलब आपको ध्यान में रखना है कि अगर ऐसा कभी भी डिस्टेंस फाइंड करना हो तो इसमें क्या होता है, जैसे जब सामने नहीं है तो सामने है तब तो हमको पता चल ही गया, लेकिन सामने नहीं है तो हम लोग इस तरह का राइट एंगल ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे और इसमें ये वाले साइड और ये वाले साइड का स्क्वायर करके उसका है ना, स्क्वायर का सम करके उसका हम लोग स्क्वायर रूट ब्रेक कर देंगे, ठीक है। तो वही आपका एच का वैल्यू होगा। तो ये आपको ध्यान में रखना, ये हम लोग पाइथागोरस में यूज करते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल भी इसका हम लोग ले सकते हैं। जैसे देखिए कि सपोज कर लीजिए कि अगर ये है, ये है हमारा फोर और ये है थ्री, और ये मेरे को पूछा जा रहा है अगर पी क्यू आर में, पी क्यू आर में अगर ये है यहाँ से यहाँ तक है फोर मीटर और यहाँ से यहाँ तक है थ्री मीटर और ये वैल्यू पूछ रहा है, तो एच का वैल्यू होगा फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर। तो फोर का स्क्वायर कितना होता है, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर कितना होता है तो नाइन, ये हम लोग प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और इसको अगर हम ब्रेक कर देंगे, इसका स्क्वायर रूट ब्रेक करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव, मतलब ये वाला डिस्टेंस आपका कितना आ जाएगा, फाइव मीटर आ जाएगा। ये चीज अब ध्यान दीजिएगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करने में राइट एंगल ट्रायंगल हम लोग यहाँ पर यूज करते हैं जब इस तरह का तिरछे रूप से दूरी हमको फाइंड करना होता है तो, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं, पहला तो हम लोग बात कर लिया यहाँ पे, पहले देखिए यहाँ पे टर्म्स पे ही बात करते हैं। पहला टर्म्स हमारा था डिस्टेंस, तो डिस्टेंस पर हम लोग बात कर लिए, है ना। जब कभी भी डिस्टेंस निकालने के लिए आपको बोला जाए तो आपको स्टार्टिंग पॉइंट और फिनिशिंग पॉइंट को आपको मिला देना है, ठीक है। मिलाने में अगर ऐसा सामने वाला दूरी दिख रहा है तो वही आंसर होगा, लेकिन यहाँ अगर नहीं दिख रहा है तो राइट एंगल ट्रायंगल यूज करके फिर हम लोग डिस्टेंस फाइंड करेंगे। सेकंड हमारा टर्म्स है, यहाँ पे ध्यान दीजिए Direction, तो भी Direction पे बात करते हैं, नेक्स्ट वाले पेज में आते हैं यहाँ पे और डायरेक्शंस की बात करते हैं, ठीक है। तो अगर हम Direction की बात करें तो हम आपको ये बताएं कि टोटल जो डायरेक्शंस है वो टोटल डायरेक्शंस कितना है, तो टोटल एट डायरेक्शंस होता है, ठीक है ना। चार जो उसमें क्या होता है, चार जो कि प्लस के साइन जैसा होता है, ये आपका प्राइम Direction होता है। ये चार Direction जो है, जो कि आप ऐसे देख रहे हो प्लस का साइन में आपको दिख रहा है, ये चार डायरेक्शंस जो है ये प्राइम Direction होता है, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, और इन जो डायरेक्शंस के जो गैप होते हैं वो 90 Degree के होते हैं। ये होता है नॉर्थ, है ना, ईस्ट, ये होता है साउथ और ये होता है वेस्ट, है ना। तो these are the four directions, है ना, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट। यहाँ थोड़ा सा आप दिमाग में एकदम हमेशा के लिए सेट कर लो कि ऊपर में नॉर्थ होता है, नीचे साउथ होता है, मतलब upper arrow, upper arrow north को बताता है, लोअर एरो जो है वो साउथ को बताता है, राइट एरो जो है वो ईस्ट को बताता है और Left एरो जो है वो वेस्ट को बताता है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना, मतलब आपका सिर जो है वो नॉर्थ है, पांव जो है वो आपका क्या है, साउथ है, राइट हैंड ईस्ट है, Left हैंड वेस्ट है। ये हमेशा होगा, चाहे आप जिस Direction में बैठे हो, जैसे भी बैठे हो, अगर आप पेपर में क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो ऑलवेज अपर एरो नॉर्थ होगा, देखो ऊपर नॉर्थ है तो नीचे साउथ अपने आप हो जाता है, राइट के साइड ईस्ट होगा, आपका राइट हैंड ईस्ट है, ये ध्यान रखिएगा, तो Left अपने आप वेस्ट हो जाएगा। तो ये चार डायरेक्शंस और इसके बीच का जो गैप है ये 90 डिग्री होता है। ऐसे भी प्लस का साइन जैसा दिख रहा है तो डेफिनेटली ये गैप जो है ना, दो डायरेक्शन के बीच जो गैप आपको दिख रहा है वो आपको क्या है, 90 डिग्री का गैप होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, चार और डायरेक्शन होता है जिसको सब डायरेक्शन बोलते हैं। और सब डायरेक्शन यहाँ पर सब डायरेक्शन में ये क्या होगा, तो ये आपका होगा नॉर्थ ईस्ट, ये होगा साउथ ईस्ट, ये होगा साउथ वेस्ट और ये होगा नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो टोटल एट डायरेक्शन आपके सामने यहाँ पर आ गया है। और एट डायरेक्शंस में अब अगर हम लोग गैप देखेंगे तो ये 45 डिग्री का गैप दिख रहा है यहाँ पर, क्योंकि क्योंकि ये जो पूरा सर्कल है 360 डिग्री का होता है, ठीक है ना। और इसको अगर हम लोग 8 से डिवाइड कर दे then it will be 45 degree. मतलब अगर 8 डायरेक्शन है हमारे पास तो है ना, तो gap between the two consecutive directions equal to 45 degree होगा, ठीक है। यहाँ पर एक बात और आपको समझा दें कि कि ये जो ये जो पूरा रीजन है, ये जो पूरे क्षेत्र है, एक्चुअली ये पूरे क्षेत्र को ही हम लोग नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, है ना, क्योंकि क्योंकि ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है। जो प्राइम डायरेक्शन है वो एकदम फिक्स रहेगा। ध्यान दीजिएगा, जो प्राइम डायरेक्शन है बाबू वो क्या होगा, हमेशा फिक्स होगा। जैसे ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये हमेशा 90 डिग्री पर ही दिखेगा। ये जो पूरे क्षेत्र है, ये पूरे क्षेत्र को ही हम लोग नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। यहाँ लाइन से ड्रॉ किए हैं, है, है ना। लेकिन यहाँ पे जितने भी लाइन है, अब सबका अलग अलग नाम तो हो नहीं सकता, सबका अलग अलग नाम बनाएंगे तब तो फिर सैकड़ों नाम बन जाएगा। तो यहाँ पर जितने भी ये जो होते हैं ना, ये पूरे क्षेत्र को ही हम लोग नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र बोलते हैं। एक्चुअली ये नॉर्थ ईस्ट रीजन होता है, है ना। ये जो ये जो सब जगह ये होता है, जैसे ये साउथ ईस्ट हो गया, ये साउथ वेस्ट, ये नॉर्थ वेस्ट हो गया, है ना। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। देखो एक चीज यहाँ हम आपको बताने वाले हैं कि डायरेक्शन का जब कभी भी क्वेश्चन आएगा तो हमेशा हम लोग डायग्राम इसी के हिसाब से बनाएंगे। क्यों? देखो ज्योग्राफी भी इस चीज को बताता है कि ऊपर में क्या है, नॉर्थ है, नीचे साउथ है, राइट के तरफ ईस्ट है, Left के तरफ वेस्ट है। ऑलवेज हम लोग इसी के हिसाब से डायरेक्शन में क्या करना होगा ना कि क्वेश्चन जब आपके पास आएंगे तो आपको क्वेश्चन को डायग्राम में कन्वर्ट करना होता है with the help of with the help of this directions, कि ऊपर में नॉर्थ जाएगा, नीचे साउथ जाएगा, राइट के तरफ ईस्ट और Left के तरफ वेस्ट जाएगा, है ना, with the help of this direction, ठीक है। लेकिन हम आपको यहाँ पर एक बात बताना चाहते हैं, ठीक है ना, और आपसे पूछना चाहते हैं कि क्या अगर ये जो आठ डायरेक्शन है, ठीक है, अगर आठ डायरेक्शन जो है हमारे पास टोटल, अगर इसमें से कोई एक डायरेक्शन आपको पता चले, आप जहां भी बैठे हो, है ना, जिधर भी आपका फेस है, अगर हम आपको ये बता दें, एक बात हम आपसे पूछ रहे हैं कि अगर हम आपको ये बोल दे कि इस तरफ नॉर्थ है, ये रियल डायरेक्शन तो हम लोग कर चुके हैं, लेकिन रियल से हट के बात कर रहे हैं, रियल से हट के बात कर रहे हैं इमेजिनरी डायरेक्शन में, कि अगर हम मान ले कि नॉर्थ हमारे इस तरफ है, राइट के तरफ, तो एक बात आपको यहाँ पे कंफर्म होना है कि अगर हमको, है ना, one out of eight directions, मतलब आठ में एक डायरेक्शन अगर पता चल जाए तो इसके अकॉर्डिंगली क्या पूरा डायरेक्शन को हम फ्रेम कर सकते हैं, ये बात हमको समझना है। तो यहाँ पे जवाब है यस। अगर आठ में एक डायरेक्शन पता चल जाए तो क्या हम पूरे डायरेक्शन को फ्रेम कर सकते हैं? जवाब है यस। जैसे मान लो कि आप कहीं गए, आपको नहीं पता है डायरेक्शन, आपने देखा कि सनराइज हो, हो रहा है, तो सनराइज हो रहा है मतलब ईस्ट है वो, तो उसके बेसिस पे आप सारा डायरेक्शन का पता लगा सकते हो। मतलब ये कि one out of eight directions आपको अगर पता चल जाए तो आप उसके हिसाब से सारे डायरेक्शन का पता लगा सकते हो। लेकिन फिर एक बात है कि हम आपको ये क्यों बता रहे हैं, इसका यूज क्या है, तो हम आपको बता दें कि इसका यूज है, है ना, सम ऑफ द क्वेश्चंस, है ना, will be easy to solve by this way, ठीक है। तो ये आपको समझना है यहाँ पर, ठीक है ना, ये समझना है कि बात सिर्फ आपको एक छोटा सा बात समझना है, कंफर्म होना है कि अगर, है ना, आठ में एक डायरेक्शन का अगर हमको पता चल जाए तो पूरा डायरेक्शन का हम फ्रेमिंग कर सकते हैं। अब इसका यूज भी हम आपको बता देंगे। देखो अगर ये नॉर्थ है तो इसके अपोजिट में साउथ हो जाएगा। हम बोलते हैं कि ये जो ऑर्डर है ना बाबू, ये ऑर्डर को ही आप याद कर लो। ऑर्डर क्या है, तो ऑर्डर है नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट। ध्यान से देखिए ऑर्डर क्या है, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट है कि नहीं है बताओ, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट। तो हम लोग करते हैं क्या कि क्लॉकवाइज ऑर्डर को याद कर लेते हैं, north east south west. Even हमको ये वाला भी याद है, देखो north east south east south west north west, north east south east south west north west, north east south west. तो क्लॉकवाइज आप अगर ऑर्डर याद कर लेते हो तो आपको ये मतलब बनाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। जैसे यहां पर अगर नॉर्थ मेरे को पता है तो यहां पर होगा नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, हो गया, चार डायरेक्शन पता चल गया। अब नॉर्थ ईस्ट कहाँ होगा, तो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में नॉर्थ ईस्ट होगा, तो north east south east south west north west. देखिए एक कमिटमेंट तो आपको यहाँ पे करना होगा कि आठ में सर आप एक डायरेक्शन दे दोगे तो हम पूरा डायरेक्शन का पता लगा लेंगे, लेकिन बात है कि आपको हम फिर ये बात क्यों बता रहे हैं, इसका भी यूज हम आपको बता दें। देखो एक, एक क्वेश्चन होता है टाइम वाला क्वेश्चन, उसको हम लोग इस पर अगर फ्रेम करके बनाए तो ये आसान हो जाता है। अब कैसे आसान होता है इस पे भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना। और टाइम वाला ही क्वेश्चन नहीं, और भी कुछ क्वेश्चंस होता है, जब हम लोग क्वेश्चन डील करेंगे तो हम आपको बताएंगे कि इसका कहाँ यूज है। तो ये जो हम एक इमेजिनरी डायरेक्शन में नॉर्थ यहाँ लिए, ये कोई जरूरी नहीं कि नॉर्थ यहाँ पर हो, आठ में से कोई भी डायरेक्शन कहीं भी पता चल जाए। जैसे नॉर्थ बोल दे इधर है, नॉर्थ बोल दे इधर है, ईस्ट बोल दे यहाँ पर है, साउथ बोल दे यहाँ पे, कोई भी एक डायरेक्शन वन आउट ऑफ एट है ना, to try to understand what I am saying, one out of eight direction is known, then we can, uh, we can construct all the directions here, right. चलो अब हम बात करते हैं इसके यूज का। अब हम बात करते हैं कि ये हम लोग क्यों सीखे सर कि आठ में एक Direction दिया हुआ है तो पूरा Direction को फ्रेमिंग कर सकते हैं, है ना। तो इसमें देखिए एक क्वेश्चन ऐसा आता है कि, कि मान लीजिए कि आ, कि आपके घड़ी में जो है ना, आपके घड़ी में टाइम कितना हो रहा है, आपके घड़ी में टाइम हो रहा है नौ बज रहा मान लीजिए, ठीक है ना, नौ बज रहा है, तो डेफिनेटली आपके घड़ी में नौ बज रहा है ना, तो ऐसा दिखता है ना, ऐसा दिखता है कि नहीं दिखता है नौ बजे, ठीक है। नौ अगर बज रहा है तो, तो जो घंटा का सुई यहाँ होगा और मिनट का सुई यहाँ होगा, ठीक है ना। क्लॉक में यही तो होता है ना, यहाँ ट्वेल्व होता है, यहाँ थ्री होता है, यहाँ सिक्स होता है, यहाँ पर नाइन होता है। तो अगर नाइन ओ क्लॉक हो रहा है तो आपका घंटा का सुई बारह पे होगा, सॉरी घंटा का सुई आपका होगा नाइन पे और मिनट का सुई होगा बारह, डेफिनेटली ऐसा होगा। तो अब हम अगर बात कर ले कि अगर नौ बज रहा है, देखो क्वेश्चन कैसा होता है, है ना, क्वेश्चन बोलेगा at nine o'clock minute hand is facing toward south, है ना। क्वेश्चन क्या आ गया कि नौ बजे, नौ बजे, अभी क्वेश्चन डील बाद में करेंगे, अभी एक छोटा सा यूज हम आपको दिखलाते रहे। क्वेश्चन ये है कि नौ बजे यदि मिनट का सुई साउथ में है तो घंटा का सुई किधर होगा। हम तो नौ तो बजा दिए यहाँ पे, और इन्होंने क्या बोला कि मिनट का सुई साउथ में है तो लो भैया हम इसको साउथ लिख दिए। तो क्या हुआ, एट में एक Direction आपको पता चली, तो one out of eight direction is known. तो ये अब हम पता कर सकते हैं, तो यस पता कर सकते हैं, क्योंकि अभी हम तुरंत बोले हैं कि सर आप मेरे को आठ में एक Direction दे दो तो पूरा Direction हम पता कर लेंगे। तो देखिए ये साउथ है तो यहाँ नीचे हो जाएगा नॉर्थ। क्लॉकवाइज ऑर्डर आपको अगर याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो इसका हेल्प लेना होगा। तो नॉर्थ है हमको याद है, जैसे नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट। तो क्वेश्चन क्या है कि नौ बजे, ध्यान दीजिएगा, नौ बजे यदि मिनट का सुई दक्षिण के तरफ है, साउथ के तरफ है, तो उसी समय घंटा का सुई कहां पर होगा। तो ये साउथ है तो इसी के अकॉर्डिंगली Direction फ्रेम कर लिए और घंटा का सुई कहां पर आ गया, ईस्ट में आ गया। तो such type of questions will easy to solve in imaginary direction. Okay, यहाँ पे हम लोग रियल Direction को यूज नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो बात को समझिएगा और इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन हम आपको करवाएंगे। तो ये अभी तक हम आपको दो कॉन्सेप्ट दिए हैं, Distance एंड Direction का, ठीक है ना। थोड़ा सा टाइम हम अभी आपको और देने वाले हैं, ठीक है ना। दो चीज हम आपको बता दिए, Distance और Direction के बारे में हम आपको बता दिए। और क्या चीज यहाँ पर क्वेश्चन करने से पहले और क्या बेसिक बात को समझना जरूरी है, इस पर बात करते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट में आ जाते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, है ना, नेक्स्ट देखने वाले हैं Left ऑब्लिक Right turn, है ना, Left ऑब्लिक Right turn देखने वाले हैं। ये क्या है भाई, तो यहाँ पर एकदम ध्यान में रखिएगा, एक पॉइंट हम आपको लिखवा देते हैं।
Left and right turn always be, always be at 90 degree. ये एकदम ध्यान में रखिएगा कि बाएं और दाएं मुड़ना हमेशा 90 डिग्री पर होता है, है ना। Left and right turn always be at 90 degree, मतलब बाएं और दाएं मुड़ना हमेशा 90 डिग्री पर होता है। हम यहीं पर लिख दे रहे हैं 90 डिग्री, है ना, ये 90 डिग्री पर हमेशा होगा। Left and Right turn हमेशा क्या होगा, 90 डिग्री पर होगा। ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए यहां पर एक चीज और हम आपको समझा दें, ठीक है ना, कि Left turn जो होता है, पहले Right turn बताते हैं, चलिए। Right turn clockwise होता है। जैसे बहुत बार लोग कंफ्यूज करते हैं कि राइट मुड़ना है तो किधर मुड़े, अरे राइट मुड़ना है तो राइट हैंड की तरफ मुड़ेंगे। जैसे मान लो कि सपोज कर लो कि ये व्यक्ति जा रहा है, तो आप सोच लो कि आप ही जा रहे हैं और आपको Right turn बोल दिया तो ये आपका राइट हैंड है, ये Left हैंड है, तो Right turn बोला तो राइट हैंड की तरफ मुड़ जाओ 90 डिग्री के एंगल लेते हुए, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान देना है। लेकिन आप कुछ लोग कंफ्यूज करते हैं, इसलिए उनके लिए हम आपको यहाँ पे बता दें कि जिनको भी Left और Right turn लेने में थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, तो उनके लिए यह है कि Right turn हमेशा जो होगा वो कैसे होगा, क्लॉकवाइज होगा, जबकि, जबकि Left turn कैसा होगा, Left turn कैसा होगा, तो Left turn आपका होगा एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, ये ध्यान में रखना है। तो, तो Right turn क्या हो गया, क्लॉकवाइज हो गया। Left turn क्या हो गया आपका, Left turn क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज हो गया, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए, अच्छा, Left और राइट में अगर किन्हीं को भी दिक्कत होता है ना Left और Right turn लेने में, और आप राइट हैंड से अगर पेन पकड़े हुए हो तो हमेशा आपके थंब के तरफ जो होगा ना, अंगूठा के तरफ जो होगा वो हमेशा Left turn होगा। अगर राइट हैंड से पेन पकड़ते हो तो आपका जो अंगूठा है उधर हमेशा Left turn होगा, है ना, ये आपको ध्यान में रखना। जैसे देखिए ऐसे है तो Left turn अंगूठा के तरफ हुआ तो अंगूठा इधर है तो इधर मुड़ गए, और अदर साइड में Right turn हो गया। तो ऐसे भी बात को समझ सकते हो, ऐसे भी बात को समझ सकते हो। ऐसे इसका जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ता है, इसका जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ता है, ठीक है ना। आप बस सोच लीजिए कि कोई भी जो व्यक्ति चल रहा है तो सोच लो कि आप ही वहां पर चल रहे हो, ठीक है। सोच लो, पुट योर सेल्फ देयर, आप सोच लो कि आप ही जा रहे हो तो आपको Left और राइट तो पता चलेगा ही। सबसे ज्यादा दिक्कत कब होता है, देखिए इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। जब आप ऐसे जा रहे हो बाबू तो यह है Left, यह है राइट, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप ऐसे जा रहे हो तो यह है राइट, यह है Left, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, यह है राइट, यह है Left. जब आप ऐसे जा रहे हो, ऐसे जब जा रहे हो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यह है Left, यह है राइट, यह है Left, यह है राइट, यहाँ पे ये राइट और Left था, ठीक है ना। लेकिन इसमें दिक्कत होता है जब आप ऐसे जा रहे होते हो ना तो ये दिक्कत होता है क्योंकि ये नीचे की तरफ आपका फेस हो जाता है। तो यहाँ पर आपका ये होगा Left, ये होगा राइट, ये ध्यान दीजिएगा, ये आपको ध्यान देना है थोड़ा सा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा एक दो बार जो लोग को Direction का क्वेश्चन अगर नहीं पहले सॉल्व किया तो थोड़ा एक दो बार प्रैक्टिस कर लो, है ना। और ऐसे अगर देखोगे तो हम आपको बता दें कि क्लॉक और एंटी क्लॉक जो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है ना।
तो इस पर भी आप देख सकते हो यहाँ पर चीजों को, ठीक है। जैसे देखिएगा, जैसे ध्यान दीजिएगा, जैसे मान लो, हाँ, जैसे हम्म, ठीक है, जैसे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जैसे ये है मान लो, ठीक है, तो ये आपका, आप जो है, आप कैसे जा रहे हो, ये एरो बता रहा है कि आप ऊपर की तरफ जा रहे हो, आप इस तरफ जा रहे हो, आप इस तरफ जा रहे हो, आप इस तरफ। तो देखो अगर हम Right turn की बात करें तो Right turn की बात अगर हम कर ले यहाँ पर, तो डेफिनेटली Right turn कैसा होगा, ऐसा होगा। मैंने बोला भी है कि Right turn क्लॉकवाइज होगा। देखो ये घड़ी का Direction है, ये Right turn है, ये Right turn है, Right है, Right है, ये भी Right है, ठीक है, और ये भी Right है, ये Right turn को बता रहा है, ठीक है। ये ये देख लो Right turn को बता रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर हम ऐसे मुड़ जाएं, देख लो कलर थोड़ा चेंज करते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पर ऐसे मुड़ जाएं, ठीक है, अगर हम ऐसे मुड़ जाएं तो बाबू ये होगा Left turn, ये होगा Left, ये होगा Left, और ये होगा Left, और ये होगा Left. आप अगर ध्यान से देखोगे तो ये Left turn जो है ना, ये एंटी क्लॉकवाइज Direction में चल रहा है, जबकि Right turn clockwise Direction में चल रहा है, ठीक है। तो ये इतना समझने का जरूरत उन्हीं को होता है जिनको Left Right में प्रॉब्लम होता है। ऐसे हम आपको बता दें कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स तो समझ लेते हैं, और कभी भी Direction का क्वेश्चन बना रहे हो, उसके डायग्राम को आप बना रहे हो, तो तुम सोच लो कि तुम ही वहां पे हो, तो आपको टेंशन ही नहीं होगा। आपको तो पता ही कि आपका Right हैंड कौन है, ठीक है, तो टेंशन होने का कोई बात नहीं है वहां पे। चलिए अब देखो इसमें और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हम आपको देना चाहते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर हम आपको ये बताना चाहते हैं कि कभी भी अगर ऐसा हो जाए, कभी भी ऐसा हो जाए कि आप कहीं से चलना शुरू किया और एक बार Left turn लिए, एक बार Right turn लिए, तो Left और Right turn जब आप लेते हो ना तो फेस आपका सेम हो जाता है। जैसे देखिए सपोज कर लीजिए कि आप ऊपर की तरफ चलना शुरू किए थे, है ना, ऊपर के तरफ ना, मतलब नॉर्थ के तरफ, है ना, आप एक बार Right turn ले लिए, इधर फेस हुआ, एक बार Left turn ले लिए, तो फिर आपका फेस ऊपर ही की तरफ हो गया, मतलब नॉर्थ के तरफ हो गया। तो यहां हम आपको समझाना ये चाह रहे हैं कि अगर ऐसा कभी भी हो जाए कि आप ले लो N Left turn plus N Right turn, ये थोड़ा एडवांस चीज हम आपको बता रहे हैं, एन Right turn, तो इक्वल टू जो होता है वो जीरो टर्न के इक्विवेलेंट होता है, जीरो टर्न के इक्विवेलेंट होता है। जीरो टर्न का मतलब हो गया नो टर्न, है ना। अगर आप चलने के क्रम में घर से निकले और घर से निकले थे मान लो ईस्ट के तरफ, और आप एक बार Left मुड़ गए, एक बार Right मुड़ गए, तो फिर फिर आपका फेस ईस्ट के तरफ ही होगा। एन का मतलब क्या है, एन का मतलब एक नहीं पांच भी ले सकते हो। अगर यहाँ पे पांच बार बाएं मुड़ गए, पांच बार दाएं मुड़ गए, तो Left turn और Right turn कैंसिल हो जाता है, ठीक है ना। तो आपका फेस मतलब अब जीरो टर्न होगा, zero turn means no no turn, है ना, जीरो टर्न मीन्स नो टर्न, और जिधर फेस है उधर ही आपका फेस हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान देना है कि जब कभी भी हम घर से निकलते हैं या कहीं से भी निकलते हैं तो इनिशियल फेस जो होता है, अगर मान लो कि जितना Left turn लिए उतना ही Right turn लिए, तो हमारा जो है कि फेस जो है ना फिर से उधर ही हो जाता है जिधर हमारा सबसे प्रारंभ में रहता है। ये आपको ध्यान देना है। एक बात और हम आपको यहाँ पे समझा दे, एक बात और हम आपको समझा दे कि किसी भी डायरेक्शन में अगर आप चार बार मुड़ जाते हो, अगर चार बार Left turn ले लिया, आप जहां भी बैठे हुए हो या, या खड़े हो वहां पर एक बार सोच के देखो या मुड़ के देख लो, तो चार बार अगर आप Right turn ले ले तो हर बार 90 Degree पे लोगे कि नहीं लोगे, तो 94 जब 360 होगा कि नहीं होगा, तो डेफिनेटली आपका जिधर फेस था उधर ही फिर से फेस हो जाएगा। तो, तो कभी भी आप फोर के मल्टीपल में अगर कोई भी टर्न लेते हो तो आपका फिर से जीरो, जीरो टर्न के इक्विवेलेंट हो जाता है, है ना। तो हम आपको समझाना, ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा एडवांस है, इसको बात को समझिए। मतलब अगर हम four N left oblique right turn ले ले, अगर four N left oblique right turn ले ले, है ना, तो आपका फिर ये जीरो टर्न का इक्विवेलेंट हो जाता है, ये जीरो टर्न का इक्विवेलेंट हो जाता है, मतलब नो टर्न का इक्विवेलेंट हो जाता है, मतलब आपका फेस क्या होता है, सेम हो जाता है। कहने का मतलब है कि एक ही डायरेक्शन में अगर हम चार बार मुड़ गए, हम देख रहे हैं मान लीजिए, हम देख रहे हैं नॉर्थ के तरफ और चार बार हम मुड़ गए Right turn, तो फिर से हमारा फेस नॉर्थ के तरफ ही हो जाएगा। प्रैक्टिकल करके आप देख सकते हो, ठीक है ना। तो ये पूरा बात था आपका Left एंड Right turn से रिलेटेड बात था। और आगे अभी हम लोग बात करने वाले हैं, फिर अगला कॉन्सेप्ट की बात करेंगे, ठीक है ना। चलो, तो यहाँ हम Left और Right turn की बात हम आपको समझा दिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे यहाँ पर, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, देखिए कभी-कभी Movement जो है, कभी-कभी Movement जो है ना वो Degree में दिया हुआ होता है, है ना। जैसे आपका Degree में Movement देने का मतलब क्या हो गया, Degree में Movement देने का मतलब हो गया कि फोर्टी फाइव Degree का क्लॉकवाइज टर्न, है ना, नाइन्टी Degree का जो है कि एंटी क्लॉकवाइज टर्न, इस तरह से मतलब Left और Right turn ना दे करके ये जो Movement है वो Degree में दिया हुआ होता है। तो ऐसा जब कभी भी हो कि Movement जो है वो Degree में हो, है ना, Movement क्या हो, Degree में हो, मतलब Movement क्या मतलब बाएं दाएं मुड़ना ना बोल करके वो Degree में बोल दे, तब कैसा डायग्राम बनेगा और कैसे बनेगा। और फिर अभी आज तो हम लोग सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट में ही हम लोग को रोकना होगा, है ना। नेक्स्ट वाले क्लास में फिर हम थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और बताते हुए फिर हम लोग क्वेश्चन में आएंगे। और हम आपको बता दें कि पांच से दस क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे सिर्फ डायरेक्शन में, सारा क्वेश्चन हमारा यहीं पर जितना भी टाइप है सब फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वाले क्लास में हम लोग डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। आज हम लोग इसके सारे कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं। तो यहाँ हम बात कर रहे थे Movement इन Degree, है ना। तो जैसे Movement इन Degree बोलेगा कि 45 Degree का क्लॉकवाइज टर्न, 135 Degree का एंटी क्लॉकवाइज टर्न, तो ये चीज हम लोग समझेंगे। देखिए मान लीजिए कि ये है स्टार्टिंग पॉइंट, ये है एसपी, और यहां से व्यक्ति चलना शुरू किया।
यहाँ से व्यक्ति चलना शुरू किया, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये है कि अगर व्यक्ति यहाँ से चलना शुरू करता है और यहाँ पर आके ये वाले पॉइंट पर आकर के व्यक्ति क्या कर रहा है, 45 डिग्री का क्लॉकवाइज टर्न ले रहा है, तो डायग्राम कैसा, हम आपको जानकारी के लिए बता दें कि अगर व्यक्ति ऐसे चल रहा है और 45 डिग्री का क्लॉकवाइज टर्न अगर लेता है तो मैक्सिमम लोग ये डायग्राम को बना देते हैं, मैक्सिमम लोग ये डायग्राम को बना देते हैं, जो कि, जो कि गलत है, जो कि क्या है, गलत। यहां पर जैसे ही व्यक्ति ऐसे चल रहा है, ध्यान दीजिएगा, जैसे ही व्यक्ति ऐसे चल रहा है, है ना, और यहां पर आकर के अगर वो 45 डिग्री का Right टर्न लेगा, है ना, 45 डिग्री का क्लॉकवाइज टर्न लेगा, क्लॉकवाइज को ही Right टर्न बोलते हैं, ठीक है ना, यहां पर आके अगर 45 डिग्री का क्लॉकवाइज टर्न लेगा तो डेफिनेटली उसका फेस कैसा होगा, ऐसे होगा, है ना। यहीं पे सोच लो कि अगर वो 90 डिग्री का टर्न लेता तो 90 डिग्री का टर्न ये होता, है ना। तो अगर व्यक्ति कोई भी टर्न ना लेता तो उसको बोलते हैं कि तब व्यक्ति क्या होता है, 0 डिग्री पर चल रहा होता। ये वाला टर्न 90 डिग्री है, ये सबको पता चल जाता है। तो डेफिनेटली 0 और 90 के बीच में जो टर्न होगा वो 45 डिग्री का टर्न होगा, है ना। और अगर हम देख ले कि ये 0 है, ये 45 है, 90 है, तो इसमें और अगर हम 45 प्लस कर दे तो ये 135 डिग्री का क्लॉकवाइज टर्न होगा। मतलब ये टर्न हो गया 45 डिग्री, ये वाला टर्न हो गया 90 डिग्री और ये वाला टर्न हो गया 135 डिग्री। अगर व्यक्ति Direction बैक हो जाए, मतलब आप घर से निकले, कोई सामान छूट गया, फिर से मुड़ गया घर, एकदम Direction बैक हो गया, पीछे की तरफ मुड़ गया। आप पहले ऐसे चले थे और अब आप ऐसे चलने लगे, तो आपको 180 डिग्री का Movement यहाँ पे हो जाएगा, है ना, 180 डिग्री ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सारा 45 के मल्टीपल पर होता है डिग्री, है ना। तो 45 का आप ध्यान भी रख सकते हो कि 45, 45 को 2 से कर लिए तो 90, 45 3 जा 135, फिर 180। और यहाँ भी अगर आप देखना चाहो तो 360 तक आप बात को देख सकते हो, समझ सकते हो। मतलब यहाँ पर हो जाएगा आपका 225, ये हो जाएगा 270, ये हो जाएगा 315 और ये हो जाएगा 360 डिग्री। मतलब जिस फेस, जिस Direction में वो चला था, अगर फाइनली उसका फेस उधर ही हो जाए तो वो 360 डिग्री का Movement हो जाएगा। चलो, और इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन आप देखने वाले हैं नेक्स्ट वाले क्लास में, हम लोग देखेंगे फिर, है ना, डिस्टेंस और Direction से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। चलो आज यहीं पर हम अपना ये वाले सेशन को यहीं पर स्टॉप करते हैं, ठीक है। और further discussion will be on the next class. Okay, all the best all of you.